इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी सिलेंट्र प्लस पांच टैबलेट एक डॉक्टर के परचे की दवा है जिसे एंग्जाइटी डिसॉर्डर के इलाज के लिए इस्तिमाल किया जाता है यह एक कॉंबिनेशन दवा है जो नव सेल की असामान्य और अत्यधिक एक्टिविटी को कम करके मस्तिश्क को शांद करती है यह मस्तिश्क में एक कैमिकल मेसेंजर के स्तर को बढ़ाता है जिससे मूड बहतर होता है सिलेंट्र प्लस पांच टैबलेट भूजन के साथ या भूजन के बिना लिया जा सक हाला कि इसे हर दिन एक तैस समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्यूंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाय रखने में मदद मिलती है। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधी में लें क्यूंकि इसमें आदत निर्मान ख्षमता है। अगर आप इस दवा की कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए उसे ले लें। चाहे आप बहतर महसूस करें तो भी इलाज का पूरा कोस खत्म करें। ये आवश्यक है कि इस दवा को अचानक से लेना बंद न करें क्यूंकि इसके कारण विड्रॉल लक्षन हो सकते हैं। इस दवा के कुछ सामाने साइड इफेक्ट में देर से स्खलन, सेक्स की इच्छा में कमी, उल्टी, या दाश्ट बिगरना, डिप्रेशन और उल्जन शामिल हैं। इससे चक्कर आने और नींद आने जैसी समस्याइं आ सकती हैं। इसलिए जब तक आपको पता न हो कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसमें एकाग्रता की जरूरत होती है। इससे अलग-अलग व्यक्तियों के आधार पर वजन बढ़ सकता है या कम हो सकता है। वजन बढ़ने से रोकने के लिए आप संतुलित आहार लें और नियमित व्यायाम करें। दूसरी ओर आपके आहार में खाने की मातरा को बढ़ा कर वजन को घटने से रोका जा सकता है। अगर आपके मूड या व्यवहार में कोई असामाने बदलाव होता है को आपने डॉक्टर को सूचित करना आवश्यक है क्यूंकि इसके कारण आत्महत्या के विचार आते हैं। अगर आप लिवर की बीमारी से पीडित हैं तो दवा लेने के दौरान सावधानी बरतें। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रही हैं क्योंकि इन में से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। अगर आप गर्भवती है, प्रेगनेंसी प्लान कर रही है या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।